two vectors, तो torque को कोई दो vectors के vector product के तौर पर भी लिखा जा सकता है और अब आप यह देखेंगे कि कैसे लिखेंगे इसको, consider a particle P in the xy plane suppose its position vector is OP vector is equal to r vector, let capital F vector be the force acting on the particle the torque acting on the particle is defined as the vector product of position and force vectors vector product of the position and force vectors दो हमने इसमें यह देखा कि हमारे पास, जैसे यह इधर z axis है यह वाली axis को y axis ले लिया और यह वाली axis को हमने ले लिया x axis front वाली axis को हमने x axis ले लिया तो torque का हम last class में यह देख चुके हैं कि torque को ऐसे बोला जा सकता है जैसे याद करिए e force into small d यानि कि perpendicular distance from the axis of rotation force into perpendicular distance from the axis of rotation तो basically क्या क्या multiply हो रहा है force multiply हो रहा है और distance multiply हो रहा है तो हमने यह कहा कि अगर हमारे पास कोई भी एक plane है तो plane हम इस तरीके से कहते हैं जैसे मान लीजिए कि यह सामने आपको एक plane दिखाई दे रहा है तो यह सामने जो plane दिखाई दे रहा है इसमें क्या है कि मान लीजिए यह वाली जो axis है horizontal वाली axis y axis हो गई और यह जो vertical वाली axis है यह z axis हो गई और front में अगर कोई line निकल कर आ रही है तो उसको हमने x-axis बोल दिया तो वो ऐसे हो गया कि जैसे माल लीजे इसी तरीके का एक board ऐसे front में लगा हुआ हो तो उस front में जो board लगा हुआ है उस पर आप कुछ भी अगर बनाएंगे तो वो क्या कहला हैगा x-y plane क्योंकि आप क्या-क्या यूज कर रहे है एक तो x वाली length यूज कर रहे है और y वाली breadth यूज कर रहे है इस पर board पर मैं कुछ भी बनाऊंगा तो इसका length किदर ये वाला length कितना है y मतलब y-axis है ये वाला ठीक है और जो vertical axis है ये z-axis है इस पर कुछ भी अगर हम बनाएंगे तो वो क्या कहला हैगा y-z plane तो हमने ये माना कि हमें x-y plane बनाना है तो x-y plane कैसे बनेगा x से y-axis के parallel एक dotted line draw कर लो ऐसे x-y plane का मतलब है कि ऐसे सामनी की तरफ एक board लगा हुआ ऐसे fit और रखा है particle तो अब हम इस पर force लगा रहे है तो हमने कहा कि force कैसे लगाई जा रही है force चलिए जी ऐसे लगाई जा रही है और ये origin है origin के about is particle को गुमाया जा रहा है तो origin से इसका distance निकालेंगे origin से इसका distance निकालेंगे इसका vector distance vector हो गया है ये r vector force भी एक vector quantity होती है f vector तो हम इस तरह से ये कह सकते हैं के tau vector is equal to r vector cross f vector ठीक है tau vector is equal to r vector cross f vector ठीक है तो ये बस ये बोला जाता है कि अगर vectorically आपको इसको represent करना है तो अगर normally आपको सिर्फ इतना ही देखना है कि हमारे पास torque है तो torque में अगर हमको force दे रखा है और perpendicular distance from the axis of rotation दे रखा है तो f into d कर देंगे तो torque का magnitude आजाएगा सिर्फ अमारे पास लेकिन अगर vectorically दे रखा है तो vectorically आपको दे रखा होगा जिस point पर force लगा ही जा रही है वो वाला force वो force vector में क्या होगा f vector और उसका जिस point पर force लगा ही जा रही है उस point तक का axis of rotation से distance तो distance vector ले लेंगे r vector तो अगर vectorically दे रखा है तो r vector cross f vector होगा जैसे अभी तुमने paper दिखा है ना तो तुमारे paper में भी कुछ questions vector वाले दे रखा है तो उसमें आपको यह देखना है कि अगर work done निकालना है तो work done क्या होता है work done होता है force into displacement तो force दे रखा है i cap, j cap, k cap की terms में ठीक है और displacement दे रखा है तो दोनों का dot product निकालना होता है तो वही चीज यहाँ पर है कि यहाँ torque अगर निकालना है तो दोनों का cross product निकालना होगा Cross product क्या होता है? Cross product में अगर magnitude निका लेंगे तो वो क्या हो जाएगा? R F sin theta अब यह theta क्या है? यह theta हमारे पास ही हो जाएगा कि R vector और F vector इन दोनों के बीच में angle कितना बन रहा है? ठीक है? R vector और F vector इन दोनों के बीच में angle कितना बन रहा है? That is sin theta तो बस आपको इतना इतना याद रखना है कि अगर आपको vectorically पूछा जाए तो torque can be expressed as R vector cross F vector और कोई derivation नहीं है इसका ठीक है? Next point देखेंगे The direction of torque is perpendicular to the plane containing vectors R vector and F vector and its sense is determined by right hand rule इसकी जो sense है it is determined by right hand rule sense का मतलब क्या है? वो समझ नहीं है sense का मतलब sense का मतलब है यहाँ पर direction आप देखिएगा physics में अगर कहीं पर sense की बात होती है कि sense उसकी जो है वो कहाँ पर है तो sense मतलब उसकी direction की बात हो रही है तो direction कैसे निकाली जाती है? अब एक चीज़ बन में आ रही होगी R vector cross F vector ही क्यों करा? उल्टा क्यों नहीं कर दिया F vector cross R vector क्यों नहीं कर दिया क्योंकि दोनों का मतलब बिलकुल अलग होता है आप यह देखिएगा कि जब हमारे पास यह R vector है और यह F vector है तो जब हमको इनका cross product करना होता है तो cross product किस तरीके से होता है? किसी का भी जैसे R vector है तो R vector कैसे निकाला जा रहा है? R vector ऐसे इस तरह से निकाला गया ऐसे निकाला गया origin से point P तक का जो distance है जो distance है उसको vectorically अगर represent करेंगे तो that is called R vector ठीक? लेकिन जब इसका cross product करा जाएगा तो cross product कैसे करेंगे? cross product तो भाई ऐसे होता है कि ये A vector है और ये B vector है माल लीजिए ये A vector है और ये B vector है इन दोनों के बीच का angle theta है तो अगर A vector cross B vector कहा जाएगा तो क्या समझें? आप ये समझें, जैसे page kus होता है हमारे पास, screw diver, page kus तो page kus को अगर मैं ऐसे ऐसे गुमा रहा हूँ तो दुनिया के जितने भी page kus हैं वो सारे ऐसे ही होते हैं कि उनको ऐसे ऐसे गुमाते हैं तो page जो है, वो कस्ता जाता है और वो अंदर की तरफ चला जाता है तो अंदर की तरफ जाने का मतलब क्या है समझेंगा ये जो है, ये जो वाली axis है इसको मैंने क्या मान लिया, y axis ठीक है, वर्टिकल वाली जो axis है उसको मैंने क्या मान लिया, z axis तो ये जो a और b मैंने बनाया है ये कहां बन रहा है ये z y plane में बन रहा है अब मैं निकाल रहा हूँ a vector cross b vector तो समझेगा, a को b की तरफ गुमाना है e vector cross b vector का मतलब a को b की तरफ गुमाना है तीक है उसी plane में इसी plane में आप a को b की तरफ ऐसे गुमाते चले जाओगे तीक है, जब आप गुमाते चले जाओगे right hand screw rule तो right hand screw rule का मतलब क्या है कि आपका right hand आप पकड़कर और आप screw diver से, उसको कसते जा रहे हो पेज को tight करते जा रहे हो तो उसका direction कहां पर हो जाएगा direction बताइए वह क्या हो जाएगा direction क्या हो जाएगा into the board, अंदर की तरफ तीक है, और into the board क्या है देखिए बाहर की तरफ वाला direction क्या positive x-axis तो अंदर की तरफ वाला direction क्या हो जाएगा negative x-axis, ठीक है अच्छा, अब उल्टा सोचो, B vector cross A vector, B vector यानि कि B को A की तरफ घुमा रहे हो तो यानि कि ऐसे ऐसे घुमा रहे हो, ऐसे उल्टा, जब उसको उल्टा घुमाओगे तो A vector cross F vector क्यों या आप बताता हूँ हम यह कहते हैं कि कोई भी जब हमारे पास vector होता है तो अगर vector का मेरे को cross product निकालना होता है तो vector A की point से दोनों vector start हो रहे हो, ऐसा तो नहीं हो रहा है यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यह origin से आ रहा है, कैसे आ रहा है origin से, अरे भाई जो भी vector निकाला जाता है ना, किसी भी point का अगर distance vector निकालते हैं तो वो origin के respect में निकालते हैं किसी ने कह दिया आप से भाई अपने location बेज दे, आप अपनी location बेज देते हैं ना, वो Google Maps पर Google Maps पर location में जाकर कभी कभी, कभी कभी क्या होता है कि वो उस जगय का आपने नाम feed कर दिया या अगर online उस जगय का नाम feeded नहीं है, आप कहीं जंगल बंगल में तो आप यह देखेंगे, कि location के नाम पर na, degree dash, वो लिखावा जाता है ठीक है, और वो सारी चीज़े आप जानते हैं, वो coordinate जाते है और वो degree, dash, वो क्या है वो angle है, angle है angle में degree की जब बात होती है तो जैसे meter होता है, meter के बाद अगली unit centimeter होती है, ठीक है उसके बाद अगली unit millimeter, उससे छोटी unit sub units, तो इसी तरह से degree की sub unit minute, और minute की sub unit second, ऐसे होता है, तो degree के लिए तो एक छोटा सा circle बना देते हैं, bubble बना देते हैं और minute के लिए dash लगा देते हैं और second के लिए double dash लगा देते हैं तो वो आपकी position है position किसके respect में है, origin के respect में जब हम GPS की बात करते हैं global positioning system तो global positioning system में origin बता है किसको लिया जाता है, center of earth को earth के center को लिया जाता है तो आप अगर America में बैठे वे हो और वहां से आप डालोगे के नहीं गाजियाबाद की location तो वो America से गाजियाबाद तक का distance दिखा देगा ठीक है, roots दिखा देगा कि C root ये है, air root ये है, road root ये है, वो इस तरह से सारी चीज़े दिखा देगा आपको, तो आप ये देखिएगा वो सारी चीज़े क्या है, वो coordinates ही तो है तो जब भी कभी vector को start होता है, वो origin से start होता है तो हमने ये कहा कि इस वा जैसे point P का, अगर distance vector निकाला जाएगा, तो ये तो origin से start हो रहा है लेकिन cross product निकालने के लिए vectors का ये एक जगे से निकलना जरूरी है तो मैं ये कहता हूँ मैंने पहले भी बताया था, vectors वाले में कि vector कोई भी हो, जैसे मान लीजीए ये vector है, ये vector इस a vector को इतनी ही length रखते हुए आप आगे कितना भी shift कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा ठीक है, आप इसको पीछे कितना भी shift कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा ऐसे ही a vector को parallel ही आप कितना भी shift कर दो ऐसे, या ऐसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन फर्क तब पढ़ जाएगा जब आप इसको ऐसे ऐसे गुमाऊँगे ठीक है जब आप इसकी length बढ़ा दोगे तब फर्क पढ़ जाएगा किसी भी vector की length का मतलब होता है उसका magnitude magnitude मतलब उसकी value आप उसकी length बढ़ा रहे हैं या घटा रहे हैं ठीक है तो अब यह जो बीच का angle है this is called theta यह अब theta कहला है ठीक है तो अब क्या हो गया हम किसी भी vector को आप यह कहें कि ने यह ऐसे कैसे करा भी ऐसे कैसे करा यह तो मैं तो f vector को इदर किसकाना चाहता हूँ तो लेया हो वो भी कोई problem नहीं है आप f vector को पैरलली खिसका सकते हो और origin पर match करा सकते हो गूल मिलाकर हमारा जो purpose है वो यह है कि जो दोडों vectors है जिनका मैं cross product कर रहा हूँ न वो co initial vectors हों co initial का मतलब एक point से निकलते हुए vectors हों तो आप चाहे तो r को आगे shift कर दो चाहे f को थोड़ा सा ऐसे shift करो कि f यहाँ से start हो जाए f को parallelly shift करा जा सकता है ऐसे तो चाहे ऐसे gold हो तो तब हमें दोनों के बीच का angle यह वाला लेना होगा ठीक है क्योंकि यह वाला angle तो भाई 90 degree होगा force into perpendicular distance from the axis of rotation समझ गया मेरी बात ठीक तो अब आप यह देखे कि जब मैं r vector cross f vector करूँगा तो r f की तरफ जा रहा है r f की तरफ जा रहा है तो उसका sense यानि कि उसका direction क्या होगा outward उसका direction पाहर की तरफ होगा ठीक है समझ गया ठीक है चलिए जी तो अब special cases देख लीजिए special cases क्या है वो बहत असान है when theta is equal to 0 degree और 180 degree theta की value अगर 0 degree हो गई या 180 degree हो गई तो जड़ा ऐसी देख लो मैं करके नहीं दिखा रहा theta की value 0 degree है तो sin 0 क्या होता है 0? sin 180 क्या होता है वो भी 0 ठीक है तो torque हमारा होगा ही नहीं अगर theta की value 0 degree है theta की value 0 degree का मतलब क्या होगा है? क्या हुआ कि दोनों के बीच में angle ही नहीं मन रहा है कुछ भी जब दोनों के बीच में angle ही नहीं मनेगा तो torque कहां से लगेगी? torque लगेगी ही नहीं तो torque लगाने के लिए किसी angle पर to rotation provide कराएंगे ना तो angle ही नहीं अगला देखिए when theta is equal to 90 degree जब theta 90 degree है तो जो आपका torque है वो maximum होगा क्यों? sin 90 आप लगाएंगे तो sin 90 की value 1 होती है sin theta की सबसे बड़ी value प्लस 1 ही होती है तो sin 90 की value प्लस 1 हो जाएगी तो वो maximum value कहलाएगी तो tau की value RF आजाएगी उस case में यह दूसरा case था उसके बाद देखिएगा page number 21 पर page number 21 पर है तो यह topic लेकिन question की form में लिखा हुआ है इंपोर्टन समझ लीजिए इसको paper में बहुत पूछा जाता है इसलिए यह question include करा है यहाँ आप देखिएगा स्लेबस में page number 30 तक है जो आपको topics ना learn करने है उसके बाद सिर्फ फॉर्मुले फॉर्मुले देखने है moment of inertia के proving तो सारी हट गई है सलेबस से तो page number 21 पर है हम show that the magnitude of torque show that the magnitude of torque magnitude of torque यहने की सिर्फ tau की बात हो रही है tau vector की बात नहीं हो रही है is equal to magnitude of force into moment arm magnitude of force into moment arm magnitude of force F होता है और D जो है perpendicular distance from the axis of rotation इसी को moment arm बोल देते हैं ठीक है अच्छा also show that only angular component of the force is responsible for producing torque तो torque produce करने के लिए सिर्फ angular component ही जो है responsible होता है तो यह चीज आपको prove करके दिखाने है बहुत बड़ा नहीं छोटा सा proof है इसका answer देखिएगा answer क्या है suppose a particle is rotating in the xy plane मैं यह सब मिटा रहूं तो हमें क्या करना है magnitude of torque is equal to magnitude of force into moment arm यह चीज हम को prove करके दिखानी है तो देखिए suppose a particle is rotating in the xy plane suppose a force vector makes an angle theta with the position vector r vector of the particle तो अब देखिएगा के मैं topic कर रहा हूं question है on page number 21 page number 21 पर जो question है वो बारा discuss कर रहा हूं तो एक point है यहां पर P suppose a particle is rotating in the xy plane तो particle का position यहां पर है इस time particle xy plane में particle है कहां पर यहां पर रखा हुआ है तो dot से particle को दिखा दिया हमने अब इस particle का वो निकालते है distance vector वो कैसे निकालते है origin से इसको join कर दीजिए distance vector बोलो या displacement vector बोलो एक ही बात है तो r vector यह हो गया point P तो हमने माना कि force जो है वो ऐसे लग रही है F vector F vector इस तरह से है ठीक है तो अब जब angle बनाना है na angle हमको बनाना है F में और r के बीच में जब angle बनाना है तो angle theta लेंगे किसको हम यह कहेंगे कि भाई यह तो इस तरह से हो गया यह तो इस तरह से हो गया तो angle बनेगा कैसे यह जो r vector है इस r vector को ऐसे आगे लेकर आएंगे तो तभी तो दोनों एक point से निकलते हुए होंगे ठीक है तो तब उनके बीच में बनेगा angle theta तो हमने क्या करा है हमने न उस r vector को पूरी लंबी line ऐसे दिखाई नहीं हमने पस यहां पर एक ऐसे dotted line मना ली और dotted line मना गर यह वाला angle दिखा दिया theta ठीक है यह मैंने r vector की line को आगे extend करके दिखाया इसी तरह से आप f vector वाली line को पीछे extend करेंगे ठीक है और जब पीछे extend करेंगे तो आप कहेंगे आपनी इसी line को extend करा पीछे और इस line को extend करा आगे तो इधर अगर angle theta है न तो यह वाला angle पी theta बन जाए ता क्योंकि vertically opposite angles हैं दोनों के दोनों ठीक है अच्छा जी उसके बाद आगे चलते है उसके बाद आगे चलते है ये theta हो गया ये theta हो गया अब मुझे देखना क्या होता है मुझे देखना होता है force into perpendicular distance from the axis of rotation तो भाई force तो ये लग रहा है और axis of rotation ये origin है तो origin से इस वाली line पर इधर तो perpendicular drop होगा नहीं तो perpendicular drop होगा यहाँ नीचे कैसे ये perpendicular होगया तो perpendicular distance हमारे पास ये बन जाएगा इसको बोलेंगे d ये वाला जो point है न इस वाले point को मैंने बोल दिया n ठीक है और ये R vector है यहाँ तक बता दीजिए यहाँ तक के पूरी कहान ही clear है कि नहीं हमने क्या देखा हमने देखा कि एक particle है point P पर यहाँ पर एक particle है उस particle पर force ना इस direction में ऐसे लग रही है ठीक है online वालों को भी समझ में ना है तो बता देना यहाँ पर force लग रही है F vector इस तरह से और जिस particle पर force लग रही है उसका position vector sorry distance vector वो हमने ऐसे निकाना origin से join करके यह R vector हो गया फिर हमने यह कहा कि angle हमेशा force और R vector के दोनों के बीच का angle होता है तो वो दोनों ही vectors एक ही point से निकलते हुए होने चाहिए तो हमने क्या करा हमने इस R vector को पूरा ना दिखा कर हमने पास dotted line आगे दिखा दी कि R vector अगर यहाँ से इस point से निकलेगा तो ऐसे जाएगा तो R vector को थोड़ा extend करा F vector यहाँ पर ही तो axis of rotation origin है तो origin से perpendicular drop करना है किस पर? force पर तो भई force तो इधर है इस पर ऐसे तो perpendicular drop हो नहीं सकता perpendicular ऐसे drop हो सकता है तो किसी भी line पर अगर perpendicular drop करना होता है तो अगर उस line पर perpendicular drop नहीं भी हो पा रहा है तो produced पर उस line produced पर अगर drop हो रहा है जैसे हमारे पास मान लीजिए ये एक लाइन है मान लीजिए ये ट्राइंगल है मान लीजिए ट्राइंगल है और इस ट्राइंगल में हमसे ये कहा जाता है कि ये वाला पॉइंट है A, ये वाला पॉइंट है B और ये वाला पॉइंट है C क्योंकि A से तो perpendicular यहां हो रहा है drop तो BC पर नहीं हो पारा BC produced पर हो जाता है तो इसी को यही वाली जो distance है यही वाला जो perpendicular है इसको height बोल देते हैं और इसको base बोल देते हैं तो इस तरह से इस triangle का area हमारे पास आ जाता है half base into height half base into height यह याद है आपको इस तरह से करते थे के line को extend कर दिया perpendicular डाल दिया तो वो ही मैंने क्या कर रहा line को extend करके perpendicular डाला है अब आगे कहानी सुनियेगा जो यह force है vector तो force vector को दो components में resolve करा जाएगा एक component हो जाएगा angle के along वाला जो कि क्या होता है f cos theta f cos theta तो उसको ने मैं f r बोल रहा हूँ उसको मैं f r बोल रहा हूँ f cos theta को हम f r बोल रहे हैं f r क्यों बोल रहे है क्योंकि r vector के along वाला यह direction उसको f r बोल दिया और जो इसके perpendicular है उस वाले component को ने f theta बोल दिया जाता है rotational motion में जो r vector के along वाला component है उसको f r बोल दिया जाता है radial component बोलते है ठीक है और जो radial के perpendicular वाला component है उसको f theta बोलते है ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे linear motion में na f x बोल देते थे horizontal को है ना और f y बोल देते थे vertical को ये वोई चीज है यहाँ पर radial component horizontal component को radial component बोल देते है और vertical component को angular component बोल देते हैं तो f r और f theta ये वैसे ही है जैसे f x और f y हुआ करता है समझ गए मेरी बात यहाँ तक clear है f r कुछ नया नहीं है f r वो ही f cos theta जो आप पहले देखते थे f theta कुछ नया नहीं है वो भी f sin theta ही है वो वही चीज है बस नाम अलग-अलग हो गए है जैसे आपने equations of motion देखी है सभी बच्चों को बता रहा हूं जिनका यह paper में आ रहा है तो यह तो यह याद रखना कि 3 equations of motion जो उनके proof करवाए है वो रट्टा मार कर जाना वो आएंगे जरूर ठीक है न वो आएंगे जरूर और यह वाला question भी important है और बहुत छोटा साई question है एंगुलर motion इसमें rotational में नहीं आएगी जोटी उसमें तो आएगी पक्का आएगी वो छोड़ना मत उसको SN-SN-1 वाला फंडा लगता है उसमें करके जाना बता है क्योंकि यह एक थम रूल है कि आप सारी चीज कर जाओगे आप जो छोड़ कर जाओगे ना वो ही आती है पिर बहुत गुस्सा आता है कि यह लगता है कि सारा तो कर लिया यह छोड़ा है वो ही आता है सब के सास्थ हुआ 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 तो इसलिए चलिए चलिए जी तो अब کیा है draw on perpendicular to the line of action of the force इन ट्रैंगल O&P अब ट्रैंगल O&P की बात करते है मैं टॉर्क निकालना चाहरा हूं तो टॉर्क क्या होता है र, f, sin, theta र, f, sin, theta होता है टॉर्क ठीके तो हमने यह कहा है कि sin, theta अगर निकालेंगे तो भाई यह sin, theta निकलेगा कहाँ पर sin, theta, cos, theta, 10, theta कहा निकलता है राइट ट्राइंगल में तो साइन थीटा कैसे निकलेगा O N P इस ट्राइंगल में इन ट्राइंगल O N P साइन थीटा इस एकोल टू पर्पेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियूस O N अपॉन 90 डिगरी के सामने वाली साइट O P O N क्या है D और O P क्या है R यह हो गया साइन थीटा की वाली हो गई D अपॉन R इसका मतलब स्माल डी की वाली क्या है R साइन थीटा इसको बोल दीजिए इक्वेशन नमबर वन उसके बाद आप यह कहेंगे as we know that magnitude of torque is given by as we know that magnitude of torque is given by tau is equal to R F साइन थीटा R F साइन थीटा तो इसको F तो अलग लिख लो और R साइन थीटा अलग लिख लो तो tau is equal to क्या हो गया F D हो गया यह पूव करना था यह पूव करना था कि magnitude of torque is equal to magnitude of force into momental magnitude of force into momental समझ गए तो आपको जो मेहनत करनी है जो चीज याद रखनी है वो याद रखने वाली क्या है यह डाग्राम बस यह डाग्राम आपको याद रखना है इस डाग्राम में यह ट्राइंगल बनाना है और थीटा इस वाले अंगल को लेना है अब आगे देखिएगा F-vector can be resolved into two components अब यह जो दो components हैं जरा इन दो components की बात कर लेते हैं तो F-vector can be resolved into two components radial component F are acting along the direction of R-vector angular component और tangential component F-theta perpendicular to R-vector यहाँ पर आप यह देखिएगा radial component radial component F-r is equal to F-cos-theta or angular component मैं दोबारा पता रहूं की radial component और angular component सुनकर नाम इनको घबरा मत जाना की नही चीज़ आगे है यह वो ही horizontal component को यहाँ radial component बोल दिया जाता है और vertical component को यहाँ पर यह angular component बोल दिया जाता है ठीक है? तो F-theta क्या देते हैं उसको F-theta is equal to यह हो गया F-sine-theta तो Tau is equal to R-f-sine-theta क्योंकि Tau is equal to R-f-sine-theta है तो यह जो F-sine-theta है इसको आप F-theta भी बोल सकते हैं अपोने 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 अप distance from the axis of rotation so only angular component of force is responsible for producing torque ये भी question में लिखा हुआ था ठीक है देख लीजे जड़ा question में क्या लिखा हुआ है कि also show that only angular component of the force is responsible for producing torque torque produce करने के लिए सिर्फ angular component ही responsible होता है ठीक है मतलब ये radial component जो है ये responsible नहीं होता ठीक है सिर्फ angular component F sin theta ही तो angular component है तो torque के formula में क्या आ रहा है angular component ही तो आ रहा है इसका मतलब angular component is responsible for producing torque बस इत्ता सा ये दिखाने है ये जड़ा सा है ये angular component is responsible for producing torque पहला वाला जो portion था उसमें क्या प्रूव करना था कि torque into force into moment arm ये perpendicular distance from the axis of rotation इसको moment arm भी बोल देते हैं समझ गए? ठीक है जी clear? ठीक तो ये दो इत्ते इत्ते से एक ये diagram है ये इतना सा बस ये आपको करके दिखाना है मैंने question के form में लिख दी है ठीक है तो छोड़ना मत जनरली जो चीज़ बताता हूँ छोड़ कर जाते है बच्चे फिर वो आती है paper में चलिए जी आगे चलते है उसके बाद अगला देखिएगा next है torque in three dimensional motion तो torque को three dimensional motion में कैसे represent करा जा सकता है? अगर मान में रिये अच्छा कलास नहीं ले पाया था आपकी extra class की में बात कर रहा था आज ले सकता हूँ आप बस 7 बज़े तक एक बार अपना whatsapp group check कर लेना परेशान नहीं करूँगा जादा सिर्फ आदे गुंटे की class होगी एक चोट आधा topic भी हो जाएगा तो कुछ हो जाएगा नहीं नौ से सड़ेनों ठीक है न मैसेज कर दूँगा अब 7 बज़े तक एक बार चेक कर लेना अगर मैसेज नहीं आया तो इसका मतलब नहीं होगी और मैसेज आया तो फिर होगी तो अधिक है नो ओनलाइन बोड़ना आज चीक है ना आज डाउन्टरीम पड़ेगी तुम दूनों होगा तो टॉर्क इन 3-Dimensional motion तो दूरों के साथरर तो पड़ेगी कि योँः तुम नहीं तुम नहीं आया तो तुम नहीं आया तो तुम नहीं आएगी तो अब्ट ग्सात हागा कि जिस दिक जो नहीं आता उन अब्सकाव कि एक आता ऑखि दो कि एक आता है तॉर किन थी-दिमेंशिनल मशंट तौ ग्रिक्वर इसक्वल तौ R vector cross F vector ठीक है तो 3 dimensional motion में torque को कैसे represent करा जा सकता है तो आप यह देखेगा कि अगर हमारा जो यह distance vector है R vector अगर R vector ऐसे express किया जाए कि X I cap plus Y J cap plus Z K cap ठीक है और F vector को ऐसे represent करा जाए कि F X I cap plus F Y J cap plus F Z K cap तो cross product कैसे लिखा जाता है वो देखेगा tau vector is equal to determinant बनाएंगे I cap J cap K cap X Y Z R vector वाला पहले लिखेदेंगे X Y Z और F vector वाला बाद में लिखेदेंगे F X F Y और F Z तो इसको इस तरीके से represent करा जाएगा याद है ना भई cross product कैसे करते थे ठीक है अब अगर भूल भी गए है तो कोई बात नहीं अब भी बता देता हूँ एक मिनिट में समझ में आ जाएगा यह जो पहला वाला component है इसको लेते हैं plus वाला दूसरा वाले को लेते हैं minus वाला और तीसरे वाले को लेते हैं plus वाला ऐसे करते हैं तो tau vector जब हमारा r vector भी और f vector भी i cap, j cap, k cap i cap, j cap, k cap इसकी terms में अगर हमको दे रखा है तो हमारा tau vector यह कैसे निकलेगा यह है प्लस का i cap i cap अब मैं लगा रहा हूँ curly bracket क्या करते हैं कि i cap जिस column में है यह column छोड़ देते हैं और जिस row में है यह वाली row छोड़ देते हैं यह row छोड़ दी सौरी, यह column छोड़ दिया और यह row छोड़ दी तो क्या बचा? y, z, fy, f, z तो this into this minus this into this y, f, z minus z, fy y, बस यह pattern याद रखना कि x बनेगा ऐसे और ऐसे है ठीक है? तो एक्स ऐसे बनेगा x ऐसे बनेगा पहले यह वोपर से नीचे ठीक है? और फिर नीचे से उपर, ठीक है? तो पहले उठ गए और थिर गए तो वो तो गलत बात है ना पहले अगर इंसान गिर जाए और फिर उठे तो जड़ा बात अलग होती है तो यह चीज याद रहेगी इस वज़े से यह तरीक्या बता रहा हूँ कि पहले गिरना है फिर गिर कर उठना है तो गिर कर उठने वारे को ही क्या बोलते हैं क्या था कोई डायलोग था मैं भूल ग लिए तो याद रहे कि पहले तो ऊपर से नीचे जाना है फिर नीचे से ऊपर जाना है सही है तो yfz-zfy यह अच्छा फिर माइनस jcap minus j cap minus j cap के बाद अब j cap वाला इसको हटा हो ज़रा अब j cap वाला column छोड़ दो और j cap वाली row छोड़ दो row ये होती है horizontal grouping को row बोलते है vertical grouping को column बोलते हैं तो ये वाला column छोड़ दो ये वाली row छोड़ दो तो क्या बचा? x, z, fx, fz तो this into this पहले गिरेंगे x into fz minus z into fx हाँ, कर देना भाई विराज plus k cap k cap अब ये plus k cap क्या आगिया plus k cap तो ये column छोड़ दिया और ये वाली row छोड़ दिया तो अब हमारे पास क्या बचा? x, y, fx, fy x into fy minus y into fx बस ये है और अब क्या करना है? अब बस अब कुछ करना है नहीं है i cap वाला ही है ये j cap वाला है ठीक है? ये चीज़ है तो ये आपका हो गया torque in three dimensional motion ये ऐसा topic है कि ये अलग से आप से कोई ऐसा नहीं है कि आप से अलग से पूछा जाए कि आप इसको करके दिखाओ ठीक है? मतलब उतना important नहीं है जो इससे पहले वाला था वो important था हाँ जी अगला देखेंगे जरा angular momentum अगला देखेंगे जरा था momentum देखेंगे अचा इसमें एक चीज़ और देखी है कि जैसे ये tau vector है न तो इस tau vector को हम ये कह सकते हैं कि tau vector is equal to जैसे f vector था f vector को बोला f x i cap fy j cap f z k cap ऐसे tau vector को बोल सकते हैं tau x i cap plus tau y j cap plus tau z k cap ठीक है? तो जब दोनों को compare करेंगे तो इधर i cap का coefficient क्या tau x और इधर i cap का coefficient क्या ये bracket हम ये कहेंगे it implies that tau x is equal to y f z minus z f y ये तो हो गया torque x axis की direction में फिर tau y यानि कि torque y axis की direction में ये क्या हो जाएगा? minus का, क्योंकि ये plus का है तो minus का x f z minus 2 लगातीजे minus z f x ये हो या tau y फिर उसके बाद tau z ये हो जाएगा x f y minus y f x ठीक है? आगे चलते हैं जी next topic है angular momentum angular momentum जैसे linear momentum होता था तो linear momentum में क्या करा जाता था? linear momentum में mass into velocity कर देते थे m into v वो कहला था linear momentum ठीक है? अच्छा, अब इसके बाद बात करेंगे angular momentum की angular momentum में क्या होता है? angular momentum का formula होता है linear momentum into perpendicular distance from the axis of rotation ठीक है? तो linear momentum में होता था m into v mass into velocity angular momentum में होगा linear momentum into perpendicular distance from the axis of rotation देखे f into d क्या होता है? torque होता है f into d होता है torque और यह होता है p into d p के होता है linear momentum p होता है mv ठीक? तो बस यह अंतर है देखे angular momentum of a particle rotating about an axis is defined as the moment of the linear momentum of the particle about that axis moment of the linear momentum यह जो torque था न? torque torque को आप क्या बोलते थे? moment of force moment of force moment of force का मतलब क्या है? force into moment arm moment arm होता था perpendicular distance from the axis of rotation force into perpendicular distance क्या हो जाता है? torque momentum into perpendicular distance क्या हो जाएगा है? angular momentum बस इतना अंतर है इसी लिए angular momentum को moment of force ना कहकर moment of linear momentum कह देते हैं क्योंकि यह angular momentum के लिए term यूज करेंगे L L होता है P into D ठीक है? और torque के लिए term यूज करते थे tau तो tau क्या होता था? F into D तो क्या अंतर है? यहाँ F into D है यहाँ P into D है तो F into D था तो क्या बोलते थे? moment of force यहाँ P into D है तो moment of P यानि की linear momentum ठीक है? P linear momentum है P is equal to MV वही ठीक है? तो देखिएगा लिखा हुआ भी है L is equal to P D its SI unit is SI unit बताइए जरा यह linear momentum की SI unit क्या होती थी? P is equal to MV P is equal to MV तो mass की unit kilogram meter per second यह होता था? तो kilogram meter per second और distance की unit क्या होती है? meter रहे सुनो इधर देखो भई kilogram meter per second kilogram meter per second यह तो P की unit होती है और D की unit क्या होती है? meter M into M क्या हो जाएगा? M square A G M square per second यह होती है ठीक है भई? बायो वाले बच्चों के लिए खुशकबरी है योगी जी का announcement सुन लिए ना नया गाजियाबाद के लिए गाजियाबाद में नया AIMS बनेगा हाँ हाँ आज ही की news है आज ही की news है चलो जी अभी AIMS बहुत सारे बन गए हैं ना मतलब अधर जोदपुर में भी है बहुत सारे हैं पहले तो बहुत ही उधर उत्राकंड में हैं रिशिकेश में है रिशिकेश में बहुत बढ़ी है बहुत ही बढ़ी है चल यह जी अब आगे देखिएगा next topic है angular momentum can be expressed as the vector product of two vectors vector product of two vectors तो अब यह देखिएगा कि जैसे हम torque को देखते थे थे ना torque को जैसे रिप्रेजेंट करा तो बिल्कुल उसी के जैसा जैसे पहले डाग्राम देखा था बिल्कुल उसी के जैसा डाग्राम है जैसा हमने आज जो पहला ही topic देखा था कि torque can be expressed as the product of two vectors vector product of two vectors वही है अन्ध्राम अन्ध्राम थे खा इसमें भी बैसे ही दियाग्राम तीन एक्स बना लेंगे यह front वाली x-axis, vertical वाली z और इधर वाली y यह origin हो गया हमने कहा कि कोई एक particle है यहाँ पर P तो जैसे हम direction दिखाते दे ना force की बिल्कुल सेम वैसे ही है जैसे पहले वाले दे देखा था हमने जैसे force की direction देखी थी यहाँ पर F vector अब यहाँ force की direction ना देखकर momentum की direction देख लेंगे linear momentum की तो P vector इधर हो गया ठीक है और फिर क्या करेंगे जैसे मैंने आपको बताया था कि R vector इस तरह से होता है तो चाहे तो R vector को इधर extend कर दो चाहे F vector को ऐसे ले आओ parallelly तो यहाँ P vector है तो P vector को parallelly ले आओ नहीं आपर ऐसे P vector को parallelly यहाँ पर लेकर आगे तो दोनों की बीच का angle कितना हो गया theta हो गया तो suppose the particle has linear momentum P vector which makes angle theta with R vector the angular momentum L vector of this particle is defined as the vector product of R vector and P vector ठीक है तो L vector is equal to R vector cross P vector ठीक इसका कोई derivation नहीं है बस यह जरासा है बस L vector is equal to R vector cross P vector और जब इसके magnitude की बात करी जाएगी small element बनाना इसको वो length के लिए होता है capital L होता है angular momentum के लिए यह हो जाएगा R P sin theta ठीक अब special cases मतलब दो दो जो topic है न वो compare करके साथ साथ पढ़ना तो आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा जैसे अभी देखा था न F sin theta यह बिल्कुल ऐसा ही diagram भी बिल्कुल यही था diagram में उसमें और इसमें अंतर क्या है महां F vector था यहां P vector है बाकी बिल्कुल सेम है तो दोनों diagram बिल्कुल सेम है ठीक है टॉपिक में भी बस इतना अंतर है यहां क्या लिखा है अंगुलर मोमेंटम वहां पर क्या था वहां पर था टॉर्क सिर्फ इतना था कि टॉर्क के बाद अगला टॉपिक special cases इसमें देखेंगे तो पहला special case क्या देखा था when theta is equal to 0 or 180 degree ठीक है वही case यहां पर देखिएगा बस तो when theta is equal to 0 or 180 degree तो L कितना हो गया 0 और जब 90 degree तो L कितना हो गया maximum rp अब ज़रा अगला question देखिए अगला question देखिए question जो यहां पर हमने करा था question वैसा ही question है show that the angular momentum of a particle is the product of its linear momentum and moment arm वहां पर क्या था force into moment arm यहां क्या है linear momentum into moment arm ठीक है और बस f की जगह सिर्फ p p p p p लिखते चले चले जा बिल्कुल सेम है ठीक है वहां fr था यहां पर लिखोगे pr pr ठीक है radial component ठीक है वहां पर f theta था यहां पर लि देख लो diagram भी बिल्कुल सेम है वही जो हमने यहां पर यही सेम diagram है बस f की जगह है small p आ जाना है सब कुछ सेम है triangle भी सेम बन रहा है on p sin theta भी वही है on upon op वही तो बता रहा हूं दोनों सेम सब कुछ सेम है सब कुछ सेम है सिर्फ f की जगह पी और कुछ नहीं है बिल्कुल आगया जी अगला top अगला topic भी सेम तो यह दो topic कुछ कर लेना यह दो topic बिल्कुल ही सेम है क्योंकि आप भी पक जाओगे कि यही चीजी है दुबारा दुबारा क्यों बता रहे है ठीक है तो यह अपने आप करना और अगर मुर को मौका मिला तो यह relation between torque and angular momentum एक यह topic है छोटा ही है और मैं कोशिश करता हूं कि इस से अगला वाला भी है अगला वाला तो नहीं हो पाएगा पर यह चोटा दा topic है यह जरूर करवा दूँगा अज extra class लेका ठीक है तो बस 7 बजे तक आप message चेक कर लेंगा ठीक है ओफ-लाइन आने के जरूत नहीं है hardly 20-25 मिनिट पही हो जाएगा आदा गंटा भी नहीं लेगा ठीक है चलिए जी और निधी कल का मैं आपको बुड़ाओंगा नो बजे से ग्यारा बजे के बीच में सुभा अब बता दे ना मरेको सुभा ही बता दे ना मैं करवा दो